छठ पर्व नजदीक है और उससे पहले yamuna नदी का ये प्रदूषण छठ पर्व करने वाली व्रती महिलाओं के लिए पहले ही सिरदर्द बन गया है। इसे लेकर भी संग्राम तेज है। yamuna में जहरीला झाग लगातार बहता जा रहा है।
दिल्ली तेरी सालों साल यही कहानी, न शुद्ध हवा न शुद्ध पानी। दिल्ली की जनता के लिए ये दो बड़ी समस्याएं अब आम हो गई है, लेकिन आज इसकी चर्चा इसलिए भी है कि दिल्ली और एनसीआर के मौसम में जरा सी नमी होने के साथ ही वायु प्रदूषण का लेवल तो बढ़ गया, तो वहीं yamuna नदी का जहरीला पानी भी झाग के रूप में सामने आने लगा है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं कालिंदी कुंज डैम के पास किस तरीके से पानी में झाग ऊपर तैर रहा है। साफ तौर पे इसको कहा जा सकता है कि yamuna का प्रदूषण का लेवल इतना बढ़ गया है कि पानी जहरीला हो गया है। इस पानी में नहाने से बचना चाहिए, इस तरह की सलाह लोगों को दी जा रही है। लेकिन ये तस्वीर भी हर साल देखने को मिलती है कि जिस तरीके से दशहरा खत्म होने के बाद जब लोग दिवाली और छठ पर्व की तरफ बढ़ते हैं, वैसे ही yamuna का पानी गंदा सामने आने लगता है, झाग दिखने लगता है इस, इस समय। और इसको लेकर सियासत भी खूब होती है, चाहे सत्तारूढ़ पार्टी आम आदमी पार्टी की बात करें, चाहे बीजेपी की बात करें, पॉलिटिकल पार्टियों के लिए यह एक मुद्दा है, लेकिन दिल्ली की जनता के लिए यह बड़ी समस्या है जिससे निजात नहीं मिल पा रही।